नमस्कार दूर्दर्शन के इस खास कारिक्रम स्वास्ति चर्चा में आप सभी का स्वागत है इसमें कोई शक नहीं कि बरसात का मौसम हमें गर्मी से राहत देता है मगर उतना ही बिमारियों को आमंत्रन भी देता है क्यूंकि बरसात का मौसम चल रहा है तो ऐसे में बिर्मारिया तो दस्तक देती है इसलिए आज हम बात करेंगे बरसाती बिमारियों यानि की मौनसून डिजीजेस पर बरसात के मौसम में सुरक्षित कैसे रहा जा सकता है तो सबसे पहले डॉक्टर मैं आपका हमारे स्कारिक्रम में स्वागत करना चाहूंगी आपका हमारे स्कारिक्रम में बहुत-बहुत स्वागत है सबसे पहला सवाल में चाहूंगी कि आप हमारे दश्यकों को बताएं कि इस बरसात के मौसम में किन बिमारियों का खत्रा जादा बढ़ जाता है बरसात का मौसम जो है समानित या बीमारियों का मौसम ही है इस मौसम में जो वसुंधरा है धर्ती है आमलियता से बढ़ जाती है और गर्मी के मौसम में बरसात होने के बाद जो वाता वरन जो है वो थोड़ा जो है संक्रमित वाला हो जाता है इसमें मौस्चर भी हो जाता है तो इस मौसम में बीमारी जो है तेजी से फैलने की सम्भावना हो जाती है वाइरल हो वैक्टेरियल हो इस तरह की समस्य काफी तेजी से होती है तो बरसात का मौसम जो है एक तरह से देखा जाए तो बहुत उपयोगी है फसल के लिए लेकिन यह जो है मौसम है बीमारी को भी बढ़ावा देता है इस मौसम में हमें अन्य रितूओं के पेक्षा इसमें विश्यश ध्यान लखना पड़ता है। जी जैसे कि इसमें डॉक्टर मलेरिया मच्छड की काटने की बीमारियां भी जादा हो जाती है, मलेरिया हो गये देंगउ हो गये, तो इसके लक्षण कैसे पता चलते हैं, और इसका आयरुवेद में क्या उप्चार हुकता है। मलेरिया, डेंगउ और जो चिकंघर से फ्याहर फैलता है, सबसे पहले जो डेंगू है इस समय फ़ंगन्गी वह सहाँ घंदिऑ हो, जहां पर पानी का जमाव जादा हो, पानी का निश्कासन कम हो, अगल वगल नाला हो, जाड़ी हो, उस तरह के जगह पे मच्छर बहुत तेजी से पनपते हैं, और उस मच्छर से पनपने के कारण, लोगों में बीमारिया उस समय जादा बढ़ते हैं, लारवा उनका पानी में जमा होता है, तेजी से फैलता है, बढ़ता है, तो उस सबसे पर है तो हम उसके कारण को दूर करें, कारण में हम आसपास के पानी को साफ रखें, पानी को जमने ना दें, वहां पर किरोसीन कछिड काव करें, ब्लीजिंग परड़ कछिड काव करें, अगल बगल जो है, बीमारियाँ होती हैं, तो बहुत जल्दी ठीक नहीं होता है क्योंकििंगा इम्मुनीटी भी कम होता है, तो तेजी से डेंगो में आपका प्लेटलेट खट जाता है, तेजी फीवर होगा, माथा दर्ध होगा, भुमेटिंग की समस्य नॉर्मल मैलरीयाने नहीं होगा, चिके तो इस मौसम में इस तरह की बिमारी को पहचाना जाता है, तो तुरंत उप्चार करें. खान पान में सबसे पहले हम कुन को लिक्विड डाइट देने की जरूरत है कच्छे फाल फ्रोट सब्जी सरा देने की जरूरत है और प्लेटलेट से दिक कम हो रहा है तो उसके लिए फिर हम अनानास है कीवी है पत्ते करस है इस सब चीजों कर दें और आईरवेद में बहुत की बात कर रहें चिकन गुनिया की तो इनके लक्षणों में हम फर्क कैसे कर सकते हैं लक्षण में जो डेंगु का है मुट्वाइए मतलब जो फीबर बहुत तेजी से एक सो चार एक सो फांस तक चला जाए नॉर्मल मेलरिया में नहीं ऐसा होता है चिकन गुनिया में उतना बहुत ज्यादा एठन होता है और दूसरी बात जो है इंपोर्टेंट यह है यह लंबे समय तक होता है ठीक होने के बाद भी उनको घुटना हाथ पैर में दर्द की समस्या बनी रहती है मतलब पूरी तरह से कमजोर कर देते हैं हाथ पैर घुटने का दर हमने अपने अभ्यास रोगी को जो देखते हैं रोगी को प्रैक्टिस में हमेशा देखे हैं कि मलरिया हुआ उनको चाहे डेंगू हुआ तो काफी दिनों तक उनको ज्वाइंट पेंड की समस्या रहती तो उ आरवेदिक दवा हैं जैसे लाक्षादी गूगू है कुछ दिनों तक यूज करना चाहिए गिलो एघनवटी का यूज करना जैसे इम्मुनिटी आपकी बनी रहे और उसका साइड इफेक्ट है वो लंबे समय तक बना रहता है उसको हम लोग कम कर सकें तो यह तो जैसे लियता बढ़ जाती है पानी में पानी बरसात में बारिश के कारण पूरा हर जगा का पानी मीक्स हो जाता है तो पानी भी संक्रमित हो जाता है सबसे पहले हमको इस मौसम में पानी जो है बुआल करके ठंडा करके पीना चाहिए घड़े का पानी निबरसात में नहीं पीना चाहिए सबसे पहली बाद और पानी बॉल करके ठंडा पी लिए और इस समय जैसे प्रिथवी पर वसंधरा पर धर्थी पर जलकी अमलियता बढ़ती है उसी तरह हमारे सरीर में अमलियता बढ़ जाती है पित की विगृती बढ़ जाती है वरसात के मौसं में तो पाचन की समस के कारण और इधर पाचनगनी कमजोर हों का बीमारी बहुत तेजी से फैल जाती है फूट वाइजन हो जाएगा डैरिया हो जाएगा टी सेंट्री हो जाएगा तो इसको यह तुरंत हम कंट्रोल में नहीं लाएं तो रोगी की स्थिति मतलब खराब ही हो सकती है तो वार्या का गोल आप दे सकते हैं और डिसेंट्री होने पर फिर बिलवादी चूड़ना है कुटज घंवर्टी है इन सब चीजों का यूज करना चाहिए ऐसे भी बरसात के मौसम में बेल के पत्ते करास वगरा थोड़ा यूज करना चाहिए बैक्टेरियल इंफेक्शन से आपको ब बरसात के मौसम है इसे में टाइफाइट के मामले भी बहुत ज़्जादा बढ़ते हैं बरसात के मौसम में बिलकुल टाइफाइड बरसात की जो मतला मुखे बीमारी बरसात में होने वाला और अधकर बहुत कॉमन देखा जा रहा है ने बच्चों में भी इसको देखा जा रहा है और इसका लक्षन जो है काफी लंबे टाइम तक ब्लड में रहते हैं आपका सरीर इम्मिनिटी कमजोर होगा फिर से उसी तरह का फिवर क्यों कि वह जो गटना हो नहीं लगता है वजन का मुख्य कारण है गंदा भोजन गंदा पानी पीना यह दो मुख्य इंपोर्टन आजकल के बच्चे जो हैं बीना हाथ दोए भोजन करते हैं वो भी उसका मुख्य कारण है जब भी आप भोजन करें तो हाथ को बढ़ियां से दोग कर भोजन करें भोजन साफ सुत्रा करे पानी इधर उधर करना पिए पानी वोयल करके ठंडा करके बोतल में रख लें उस पानी को सेवन करें बाहर का जैसे चार्ट समोसा गुलगपपा है गुलगपपे का पानी है उसे हमें काफी इंफेक्शन आता बरसात के मौसम में कहीं कहीं का पानी यह यूज कर सकते हैं वह तो उसको भी बचना चाहिए वर्षात के मौसम में हम नहीं खाया और टाइफाइड एक बार हो जाने पर ब्लड में बहुत दिनों तक ब्लबत समय तक निकल नहीं पाता है उसका वैक्टेरिया जाकर आत्मे जाकर चुप जाता है आत्र जोर बोला ही जाता है तो आतमे चु जो भी बैक्टेरियल इन्फेक्शन को बढ़ा सकते हैं जो उसके कारण है उसको दूर करना चाहिए तो इसमें वाइरल फीवर भी बहुत हमें देखने को मिलता है कि यह भी पूरे आंग की तरह फैलता है यह तो अक्सर लोगों में देखने को मिलता है कि बरसात के मौसम में हम सुनते हैं कि वाइरल हो गया है तो यह इसका क्या कारण है वाइरल मतलब क्या हुआ कि फाइल गया वाइरल का मतलब फाइल गया, एस्प्रेड हो गया, एस्प्रेड कैसे हो गया, कि जिस तरह से मतलब एक संक्रमित बीमार आदमी है, तो उसके ठूकने से, छीकने से, खासने से, आसपास का जो वातावरन है, हवा के कारण, किसी अन्य वैक्टर से फाइल सामने वाले को संक्रम है, और केक है उसमें तुरन्ट फंगर्स लग जाता है, उसको किसी भी कीमत पन नहीं खाना चाहिए, लोग बचाने के उद्धर से खाता है, फ्रीज का समान बहुत लंबे समय तक रखा हुआ है, उसमें फंगर्स लग जाता है, तो फ्रीज का खाना को वाइट करना बाम बच्वाई चाहिए, यह हम बचाना बश्चाई हुआ है, बहुत बच्वाधा को समाने के समय चाहिए तो इसमें मॉसम में देखते हैं कि Uber हमारी बहुत कमज़ोर होजाती है, इसलिए यह हमारी तब्यदस ज्यादा ब़िगर्ने लग लगती है, कोई भी, जImञत madam नह हो गया है तो यह भी जल्दी बढ़ता है इम्म्यूनिटी को कैसे हमसे इनीटी कारण से बढ़ सकता है आप ज़से सब से बुख्राइब करें आनलोम बीलोम ठोड़ा वर्किंग करें एयोगी एक्सराइज करें कि वीनिटी आपके पूरे body community आपका शेल पर निरभर करता है और सेल का भोजन है oxygen आप ऐरोबिक से करें इनहलेशन करें अनलोम बिलोम करें अने प्रणायाम करें एक्सरसाइज करें दूसरा चाहिए कि जो रितू है जैसे बरसा का रितू है उस जो आयर्वेद की दिष्टी से आहार होता है, जो उसका दिंचर्या होता है, उसको फॉलो करना चाहिए, इस रुतु में जो फल, सबजी मिलते हैं, उसको खाना चाहिए, और तो इसमें किस तरह के फल खाने चाहिए इस मौसरम? जैसे भी, जैसें, जैसे नस्पाती मिलता है, जया होता है और नॐ सब्सकों, आप सब्सक्राइब करना चाहिए, और जो फाने चाहिए जो ऐसब निकाड़ी होता है, जो बन्य बैन क्रणन से भी बर्सात में infection के करण है इंफेक्शन के कारण तो बर्सात बीमारी को बढ़ाने जॉला मुचा एलह मुचा है, है टाइफाइड है, जॉनडीटिस है लीबर से सम्मंदित अन्य जो समस्यां है डेरिया है डिसेंट्री है तो यह सब समस्या को बरसात का मौसम बहुत बढ़ावा देता है तो इन सब चीजों में बहुत सहगतका क्या रखना है क्योंकि आप लंबे समय तक यदि इस बीमारी से आप संक्रमित हो जाएंगे तो लंबे समय तक परिशान रह सकते हैं अब क् कि खाने पीने की बात कर रहें डॉक्टर आप तो किस तरह का आहार लेना चाहिए और किस तरह की सब्जियां नहीं खाने चाहिए बिल्कुल बरसात के मौसम में सबसे पहले बहुत पतेदार सब्जी हरी साग सब्जी नहीं खाना चाहिए लेकिन ऑप्शन क्या है कि उस समय साग सब्जी मिलता भी है, जादा तो उसको सबसे पहले क्या करें? कि उसको नमक पानी से धोले और साप सुत्रा उसको बढ़ियां से चूले किसी तरह कीड़ा, कई फंगस लगा हो, पत्ते खराब हो, उनको हटा ले, पानी में उसको उबाल ले सब्जी को, और पानी में तु इसके बाद उसको आप यूज करेंगे, तो बहुत कम नुकसान देह करेगा, फल सब्जी में, सब्जी में कीड़े भी बहुत लगते हैं इस मौसम में, तो उस सब चीजों को भी देख रेक करना पड़ता है, और सबसे पहले है कि इस मौसम में पाचन अगनी कम जोल हो जात भूक भी बढ़ाता है, भोजन पचाता भी बीच में इस सबर्बास अग्यान करता है, उस को मतलब ढबाता है, और दूर करता है और भी डूहआस के ए उपवास कर सकते हैं और जैसे निम्बू है तो उसमें काली मिर्च और सिंधा नमा के साथ थोड़ा सा भीच में भोजन के बीच में ले सकते हैं जैसे आपकी भूग की प्रविड़ती बढ़ेगी और सुबह साम थोड़ा तहलने का आदत डालें और वो सब चीज ना खाएं जो देर से पस्ता हो जैसे पनीर हो पीजा हो बर्गर हो फास्ट फूड हो जो बहुत देर से पस्ता हो रूगड़ा हो इस समय में रूगड़ा बहुत मुलता है लेकिन सेहत के लिए मतलब जिनका पाचन मतलब कमजोर है पेट की समस्या जिनको कब्च की समस्या उनकी लिए पेट साफ करने की दवा भी लेने चाहिए लमे समय तक आप खा रहे हैं भारी फोड और कब जीयत रह रहा है तो उसको दूर करने के लिए बीच पीच में आप वीरे चक जरूर ले त्रीफला चूरन है इस तरह के चीजों का हरित की चून है बीच की चून है इस सब चीजों क आप सुसम पाने शरात में लेकर आप मतलब पेट को ठीक रख सकते हैं जी डॉक्टर जैसे आप इसकी बात कर रहे हैं वाइरल फीवर की आपने बात की इसमें बुखार हमें हो नहीं हो बरसात के मौसम में हम अक्सर देखते हैं कि सर्दी खासी जुकाम हमेशा रहता है तो इसमें कैसे इससे कैसे बचाफ किया जा सकता है घर में रह करके टॉंसिल वगेरा की समस्या भी जादा बढ़ जाती है इसमें तो कीचन तो है आपका एदम समझे जो भारतिय कीचन है जो पाक्षाला बोलते है वो औस दी का घर है वापर बहुत सारी औस दिया मौजूद है जैसे सबसे पहले हम बता दें कि बरसात में बीमारी होता क्यों है जैसे बरसात में थोड़े देर के लिए भीग जाता है फिर आकर इसी तरह कपड़ा चेंज नहीं करता है फिर आप उसी में काम करता है सबसे पहले आकर आप थोड़ा भी भीगे है तो आप पूरी तरह से सरसो तेल अपने हाँ थेली तलवा में लगा लें थोड़ा सर पर लगा लें तब बतलब 90% आप बीमारी से बद जाएगा और उसके बाद कपड़ा को चेंज कर लें कपड़ा ड्राई रखें अपने जो सोने का बीश्तर है तकिया है बेट को भार उसको भी बीच में तेज द करें निम्बू का चाय पिए उसमें थोड़ा आजवाइन लें डाल कर लें और रात में दालचीनी का पॉड़र दूथ में आप ले सकते हैं और ग्रीन टी का यूज करें लिक्विड डाइट को थोड़ा बढ़ावार जैसे दलिया है शूप है खिचड़ी है इन सब चीज अब करना खृम करें खहलका सार्य जाओं के साथ ऊरहें और तो यह सिर्फ दूद्ध movement बेंगे जा के लिए क्या हमें सारे परशाद के मौस्ता में डेरी प्रोड़क्ट का यूज थोड़ा कम करना चाहिए इसलिए कि बहुत लोग को पेट की समस्या होते हैं पेट की समस्या इन सब चीजों से बढ़ भी जाती है दही आप यूज करना चाहते हैं तो ताजा दही यूज करें क्योंकि उसका जो वैक् तो उसको भी अवाइड करना चाहिए जिनको कब जियत की समस्या है तो उनको अवाइड करना चाहिए और दूद यदि आप लेना चाहते हैं जिनको मतलब सर्दिखासी है फिर भी दूद लेना चाहते हैं थोड़ा मजबूती के लिए तो उसमें हरिद्रा खंड या हल्दी defekts dif calendar जवसे भी हो भात बाट कर रहे हैं तो तो कि gua ऐसे बात कर रहे हैं तो तो मतलब बरसात के मॉसम में जब की मात्रह कम लेनी चाहिए लए ऐसी बढ़ नहिंद ज़ू बढ़ाता है इसलिए दूद की जो अप्रोडक्ट है बढ़ाता है बाकि आप चना और राजमा मातर यह सब पीब में प्रोटीन पायाता है कड़ी का पता है आपको तील है यह सब प्रोटीन पायाता है आप इसे भी यूज कर सकते हैं दूद का मतला ऐसा नहीं कि आप पोनी प्रोटीन मतला करना है दूद नॉनज खा सकते हैं कि नहीं खा सकते हैं इस मौस्ट में बरसाद के मौस्ट में नॉनज को वाइट करना चाहिए यह क्योंकि आप नॉनज जो इस समय खाने से आपको नुकसान दे है एक तो जितने भी परसू पक्च्छि जानवर हैं वो बिमार भी हो जाते हैं ब भरसात में होता स्काहिए जानवर दिड़ हो जाते हैं तो उभी हानी yhtारत है और हृ घ्याफ काने साथ दोक्टर भीगते हैं कि नौन भूज नहीं खाना चाहिए तो आसे में गया करना चाहिए मेरे बरशाथ के मौशन बहुत सबसे पहले के शरीर को आकर बाहर से असनान कर ले और उसके बाद नारीयल तेल वगरा लागा ले और ज्यादा समस्यार तो कैसोर गूगोल है आई रोग वरधनी वर्टी है एक सबता दर्शति बर्साथ के मौशन मेरे ऐसे भी आप खा लेंग और इचिंग जो है उसको बार-बार उसको खुजलाना भी नहीं चाहिए उससे बीमारी और बढ़ जाती है और कपड़ा साफ सुत्रा होना चाहिए बरसात के मौसमें और सुखा हुआ होना चाहिए बहुत बार नमी के करण कपड़ा सुखा नहीं रहा तो उसको पहन लेते हैं तो उससे भी बीमारी हो जाती है तो हम लोगो कपड़ा ड्राई रखना है और कपड़ा साफ सुत्रा पहनना है मतलब ऐसे में फंगल इंफेक्शन्स जादा बढ़ते हैं हाँ यदि नमी रहेगी तो कपड़ों में तो ऐसे में कई वार हम देखते हैं कि बरसात के मौसम में दूसरी बिमारिया भी बहुत घर कर लेती है जादा बढ़ जाती है फिर चाहिए वो अर्थराइटिस हो गया और चाहिए पर जादा बीमारिया जाती है जाती है इसक्त! तक बात है तो फीत की विगरिती बढ़ने के कारण और बशाथ के मौसा में अमोमन हर एक कुमर के लोगों के इम्मुनिटी घट जाती है एक तो वातावरन में नमी होती है, सूर्य के प्रकास की कमी होती है और जिसके करण शरीर को परयाप मतलब सनलाइट भी नहीं मिल पाता है, तो विटामिन डी की कमी हो जाती है, तो शरीर ऐसे भी इम्मुनिटी से सफर करता है, तो खान पान जो है हमको इसमें अच्छा रखन पढ़ता है, लेकिन फिर भी जिनको गठिया की समस्या हो, बढ़ जाता है, तो उनको खटे चीज का, सीट्रस चीज का, दही है, चना है, उड़द, राजमा, मटर, इन सब चीजों का सेवन पहले से बंद करना चाहिए, और परसाथ के मुझता है, और परसाथ के मुझता है बढ़ने का यह भी कारणा कि फिजिकल एक्टिविटी लोगों का कम हो जाता है, परसाथ के मुझता है, बाहर निकलते नहीं है, तो घर में ही कम से कम, 15-20 मिनट, सूबह, साम, अपने शरीर पो एक्सराइज करें, और अभीक एक्सराइज करें, शुक्ष्म बयाम करें, सब को परेज में रखना चाहिए, इस मौसा में बच्चे हो, बुढ़े हो, इस्तिरी हो, और रूगी हो, उन सब को भी से ख्याल लगना पड़ता है, अब बच्चे जो है, इस तरह में सबसे अधिक उनको समस्या, लूज मोसन की होती है, डायरिया, डिसेंट्री की होती है, बारबान को फीबर आता है, खाने की इक्षा नहीं रहती है, चिर-चिरा हट बढ़ जाती है, और मतलब खांसी सर्दी की समस्या होती है बच्चों में, तो एक तो है कि सननाइट उनको मिलता नहीं है प्रोपर, और खाने पीने में उनको भूख भी कम हो जाता है, तो जिसे चोटे बच्चे है तो उनको बीच-बीच में लवन भास कर, हिंग वास्टक, उनको मिक्स करके पॉडर बना के एक चुटकी सुबह साम गरम पानी से देते रहे भोजन के बीच में, तो उनकी पार्चन की समस्या ठीक रहेगी, डारिया डिशन ठीक रहेगा, और बुखार चुरन दे सकते हैं, और ऐसा नहीं है कि बीमारी हो तब ही आप यूज कर सकते हैं, आईरवेदी का उसदी आपके मतलब आहार की तरह, परसाद का मौसम शुरू हुआ तो एक सब्ता दस दिन, आप उसको सीटो पलादी चुण, मधू के साथ या घी के साथ उसको दे देंग काई समस्छा से बच्चे रहेंगे, और बच्चे को आज कल गड़ी मुख्य कारण है, और बच्चे को मोबाइल देते हैं का खाने के लिए और मतलब उसमें खाने पी नेपन का ध्यान रहता है, अब मोबाइल को छुआ को बिना हाथ दो एक खाना कहते हैं वह भी बिमारी क मुख्य कारण बच्चों में तेल मालिस बहुत जरूरी है इस समय में और जो युवावर के हैं उनको समस्या हो जाती है जिससे में फीबर मैलेरिया और जो मतलब टाइफाइड जो बाहर खाते पीते हैं तो उनको अपने खान पान का ध्यांत पानी अपना साफ सूतर अपना बोतन में लेकर चले भीगने से बचे भीग गया दी घर आके फिर से नहाले कपड़ा चेंज कर ले और सरसोतेल का इस्तमाल करें थोड़ा सा नीमबू अद्रग तुलसी का चाय पी ले इस तीनियां जो हैं ज्यादा थर हाउस वाइब जो हैं घर में रहती हैं तो उनको भी मतलब पर्याप्त ऑक्सिजन वाली जो हवा नहीं मिल पाते कीचन में तो एक जोस्ट का यूज करें वेंटिलेशन उनका होना चाहिए साम और सुबह में कभी भी मौसम ठीक रहे तो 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 यादत डाले 15-20 मिनट का अपना एक्सरसाइज जो है वो खान पान में जरूर और अपने सिहत का द्यान तो जैसे अंक सर हम देखते हैं कि आसपास का वातावरन बरसात के मौसम में दूश्ट हों ही जाता है तो चूने से बीमारी जादा फैलती है तो क्यासे सुरक्षित रखा जा सकते हैं कि बीमारियों को बढ़ हावा ना मिलें सबसे पहले कि बड़ा सुद्ध हो जाता है और दूसरी बात है कि जैसे घर में जो पोछा उच्छा लगता है उसमें भी आप थोड़ा सा नमक डाल के पोछा करवाएं तो उससे काफी हद तक दूर रहता है बैक्टेरिया पन अपने का और कोशिज करें कि घर का जितना भी कीचन के खाना हो किसी भी तरह की जो नमी फाइला है उसी जो का जमाना हो जो को ड्राइक करके रखे सुखा कर रखें कीचन में कौकरोज की समय सही समय बढ़ जाते तो उस सब को बिल्कुल धिहान रखने की जरूरत है तो मैं चाहूंगी कि डॉक्टर आप हमारे दर्शकों को अपना अपन बिमार होता है अपन ही गल्ती ह rice उता है तो आप वह गल्थी ना करें इसे आप्यमार पढ़ते हैं आप रितू की अनुसार अपना दिंचर्या रखें अपने जो ऐसके साथ अपने भोजन रखें इससे आप स्वश्तर रखें जी बहुत अच्छी बताई ACT बात बटाई द और उनका इलाज कैसे हो सकता इसकी जानकारी रखना बहुत आवशक है इस पर आज हमने चर्चा की डॉक्टर रेंकेटेश कातियाइन जी से उन्होंने कई बाते हमें बताई कि इसका इलाज उपचार कैसे किया जा सकता है और आयूरवेद में इसका उपचार किस प्रकार से स कर सकते हैं और टाटा सकाई के चानल नंबर 1145 पर भी हमारा ये चानल इजी ली एवलेबल है तो इसी के साथ हमें दीजे इजाज़त स्वास्ते चर्चा के अगले अंक में फिर मिलेंगे आप से तब तक के लिए नमस्कार